यहां पर सिढ़ी बनी हुई है यह मलाज कुछ पर छोटा सा गाड़न जैसे हां पर बनाए है और एक मंदिर भी है अब देख सकते हो गाइस इसे बहुत सारी सिढ़ीया बनी हुई है मैं चड़ से चड़ते थक भी गया हूं अब देख सकते हो गाइस कितनी लंबी सिढ़ी है लालो करिया अब देख सकते हैं गाइस एक दूरलब प्रजाथी का यहां पर क्या बलते हैं इसको वह टेटका बलते हैं चटित गड़ी में हिंदी में को पता नहीं है अब लोग नाम आप देख सकते हैं गाइस एक चटान से यहां से एक पेंड निकला है और देख सकते हैं कितनी सारी सिढिया है और यह मंदिर के वे जाती हुए बहुत पुरानी जगह है देख सकते हैं यह बहुत अच्छी जगह है मलाजकुन जो कांकेर से 22 नमटर परिस्तित है बहुत ही अच्छा जगह है यह देखोगा इस कितनी सारी सीडिया है मैं चरते चरते ठक गया हूं और मेरा जो दोस्त है सूरिया वह अभी तक नहीं ठका है देख लीजए गाइस मेरे दोस्त लोग अभी अभी भी सीडी चडी रहे हैं सीडी अभी तरह कंप्लीट हुआ ही नहीं है यह गाइस अपने कला का प्रदाधान करते हूं देख सकते हो गाइस कि इतना अच्छा नहीं जा रहा है अब देख सकते हैं गाइस कितना बड़ा पहाड है पहाड़ी पहाड़ बहुत सुंदर जगह है बारिस के समय में जरूर आई है इस जगह को देखने के लिए यह 36 गड़ का प्राकृतिक धरोहर है जो यहां पर प्राकृतिक ने यहां पर वाटरफॉल का रूप दिया है अ और देखिए अब इस सीड़ी खतम होने का नाम ही नहीं ले रहा है देखिए मेरा दोस्त बुला रहा है और मैं ठक चुका हूं गाइस में ठक के बैठ चुका हूं उन लोग चड़ते ही जा रहे हैं और कितना उपर है मैं को नहीं पता कि मैं पुरी तरह से ठक गया हूं गाइस और इस लिए खतम होने का नाम ही नहीं ले रहा है नहीं ले रहा है देखिए गाइस यह पीछे करना जा रहा है अभी तक हमारी सीड़ी खतम नहीं हुए है और मैं ठक के चूर हो चुका हूं गाइस आप देख सकते हैं सीड़ी अभी तक खतम ही नहीं हुए है अब देख सकते हैं काइस मैं पहार के उची चूटी पर बहार गया हूं और वो टेमपर अभी तक हमको दिखा नहीं है पाता नहीं कितनी दूर है गाइस मैं ठक के चूर हो चुका हूं और दो जो बंदे हैं बंदर के माफिव जल्दी जल्दी चलके आगे भी निकल चुके हैं कहां है वो भी पता नहीं है है कि आइस हाइनली हम लग पहार की उची चोटी पर पहुंच चुके हैं है अब देख सकते हैं यहां से जो वाटरफाल का जो मेंद पानी यहां से यह आता है पानी उपर से जो अपर का एरिया है जो पहार की उची चोटी पर इस्ति थे उधर का पानी नीचे बहते हुए बाटरफाल में जाती है और यहां का नजारा आप देख सकते हैं अथी मैं इस अच्छा है कहbased सकते हैं को अ कि अच्छा प्रतिव हो रहा है अ अधीब सूर्य सुर्य बहुत अच्छा जारा पहाड भी लिख सकते हां पहाड के उब पूंची चोटी पे हूं और यहां पे बहुत अच्छा प्रतीत हो रहा है आप यहां करना जारा बारीज के समय में आके देखना गाइज यह बहुत अच्छा है अब ज्यादा इसमें मैं कुछ बोल नहीं पाऊंगा अब खोदी आके देखना इसको यह जो है 36 गड़के कांके जिले के जिले से 22 कि दूरी परिस्थित है अब देख सकते हैं कितना सुन्दा ना जा रहा है जाइएज के जिले से 22 कि दूरी आहा है